Hello learners, welcome once again to netwalabhaiya YouTube platform. Netwalabhaiya YouTube platform में मैं आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। तो कैसे हैं आप सब लोग, अच्छे हैं? चलिए उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे और अपने अपने कामों में लगे होंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि आपका सेशन चल रहा है जिसमें मोनोपोली कंपटीशन खत्म हो चुका है। एकदम सेशन के मतलब कि इकोनॉमिक्स के क्लासेस के एकदम लास्ट सेशन में हम लोग चल रहे हैं। I think बाईस या तेईस का बाईस या तेईस लेक्चर्स हम लोग ऑलरेडी खत्म कर चुके हैं। अब हमारा लास्ट बचा हुआ है करीबन दो चार या पांच लेक्चर बचा होगा, उसके बाद हम लोग business_economics को वाइंड अप करेंगे। चलिए देखते हैं आज हम लोग क्या करने वाले हैं। तो सर आज हम लोग करने वाले हैं, तो सबसे पहले आपको बता दूं कि netwalabhaiya एक यूट्यूब प्लेटफॉर्म है जहां पे जा करके आपको क्या करना है, इस चैनल को ज्वाइन कर लेना है, जाके आपको सब्सक्राइब कर लेना है netwalabhaiya नाम से यूट्यूब चैनल पे। हमको अगर आप लोग अभी तक फॉलो नहीं किए हैं इंस्टाग्राम में, तो आप इंस्टा में जा करके हमें netwalabhaiya के नाम से फॉलो कर सकते हैं। और फेसबुक में भी आप हमें नेट वाला एट the rate netwalabhaiya के नाम पे सर्च करोगे तो हमें आप हमें ढूंढ पाओगे और आप हमें वहाँ पे भी ज्वाइन कर सकते हो। और आपको नोट्स चाहिए रेगुलर बेसिस पे, जो भी क्लासेस चल रही हैं उसकी नोट्स की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी, क्योंकि आपको एग्जाम के टाइम पढ़ना है, रिवीजन करना है। तो वो नोट्स जो है वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, तो टेलीग्राम चैनल पे भी आपको ज्वाइन करना है netwalabhaiya को। उसके बाद अगर आपको किसी तरह का कोई क्वेरी है, ठीक है, जो कि आप क्वेश्चंस को नहीं समझ पा रहे हो या कोई ऐसा लाइन है जो आप नहीं समझ पा रहे हो, तो आप हमें इस नंबर पे व्हाट्सअप भी कर सकते, ठीक है। चलिए, तो जैसा कि आज हमारा ट्वेंटी थर्ड लेक्चर है, ट्वेंटी थर्ड लेक्चर में हम लोग आज स्टार्ट करेंगे क्या, मोनोपोलिस्ट कंपटीशन। तो मोनोपोलिस्ट कंपटीशन में हम लोग क्या देखेंगे, देखो इम्परफेक्ट कंपटीशन, मोनोपोलिस्ट कंपटीशन। देखो मोनोपोलिस्ट मतलब क्या होता है, मोनोपोलिस्ट कंपटीशन। देखो यहाँ पे क्या होते हैं ना, फ्यू सेलर्स होते हैं और लार्ज बायर्स तो खैर सब में लार्ज ही होते हैं, इसमें फ्यू सेलर्स पाए जाते हैं। कितने सेलर्स पाए जाते हैं, फ्यू सेलर्स पाए जाते हैं। Few sellers in the sense की यहाँ पे प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन के साथ कुछ कुछ प्रोडक्ट्स को लेकर के मार्केट में लाया जाता है। जैसे कि पिछले क्लासेस में हम लोग एग्जांपल दिए थे वॉचेस का। आज के टाइम पे वॉच बनाने की बहुत सारी कंपनीज हैं। आपका बोट है, फायर बोल्ट है, बोल्ट है, फास्ट ट्रैक है, बीट है, हैमर है, बहुत सारी कंपनीज है, सैमसंग है, रियलमी है। तो आज हम लगभग सारे ही का प्रोडक्ट बिक रहा है। हम लोग बहुत सारे लोगों के हाथ में डिफरेंट डिफरेंट स्मार्ट वॉचेस देखते हैं, डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स के देखते हैं। तो वो जो डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स के होते हैं वो क्या होता है एक्चुअली में, हम लोग किसी प्रोडक्ट के प्रति क्यों हम लोग आकर्षित हो जाते हैं, तो सर आकर्षित इसीलिए हो जाते हैं क्योंकि उसके प्रोडक्ट में कुछ हमको ऐसा डिफरेंशिएशन देखने को मिलता है जो कि हमारे प्रोडक्ट में नहीं होता है। तो सर जैसे एग्जाम्पल, जैसे किसी में ऐसा होगा कि आप यहाँ पे बैठे बैठे उसके आ, मतलब कि स्मार्ट वॉच का एग्जाम्पल लेते हैं, तो बैठे बैठे क्लिक करके आप यहीं से वहाँ फ़ोन रख दो और यहीं से आप क्लिक कर सकते हो, तो that is a new differentiated features, ठीक है। और किसी किसी में क्या होता है कि आप मोबाइल आपका रखा हुआ है थोड़ा रेंज में और आप घड़ी लेकर के कहीं और हो, आप वहाँ से बात कर सकते हो कि कैसे हो क्या हो, hello and this that all. तो अगर प्रोडक्ट में थोड़ा थोड़ा डिफ्रेंशिएशन देखने को मिल रहा है और उस डिफ्रेंशिएशन के जरिए अगर प्रोडक्ट बिक रहा है तो that is what monopolist competition. तो सर मोनोपोलिस्ट कंपटीशन में बस एक ही सेलर होता है क्या? नहीं, एक ही सेलर नहीं होते हैं, आ, एक से ज़्यादा सेलर्स होते हैं, ठीक है। चलिए, तो सर यहाँ पे अगर एक से ज़्यादा सेलर्स होते हैं तो फ्री एंट्री एंड एग्जिट होता है क्या? जी हाँ, यहाँ फ्री एंट्री एंड एग्जिट होता है, मतलब कि जब मन है आप आओ, जब मन है आप चले जाओ। बट जनरली अगर आप घड़ी का बात करो तो सब स्मार्ट वॉच का एक ही बेसिक नेसेसिटी है कि ये स्मार्ट होना चाहिए। आप इसमें क्या क्या फीचर्स डाल पा रहे हो that depends on you, और वही फीचर इस प्रोडक्ट को दूसरे प्रोडक्ट से क्या बनाएगा, थोड़ा सा अलग बनाएगा, और ये थोड़ा सा अलग प्रोडक्ट को डिफरेंशिएटेड कहलाएगा, जिसको हम लोग इंग्लिश में प्रोडक्ट डिफरेंशिएटेड कहेंगे, और फिर यही उसके सेल को या तो इंक्रीज करेगा या फिर डिक्रीज करेगा। चलिए आते हैं इम्परफेक्ट कंपटीशन और मोनोपोलिस्ट कंपटीशन। सर इतना तो बता दिए, और पढ़ना होगा, बस थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे, बहुत ज़्यादा दिमाग का लोड नहीं लेना है, ठीक है, दिमाग का दही नहीं करते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं और पढ़ते हैं, ठीक है। चलिए चलिए वैसे आप लोग को एक बात और बता दूं कि अभी रिसेंटली हमारा एक और चैनल लॉन्च हुआ है कॉमर्स वाला भैया के नाम से, ठीक है, जो कि अभी तो जिसमें फिलहाल इलेवन ट्वेल्थ के क्लासेस चल रहे हैं, अभी फिलहाल इलेवन के ही क्लासेस चल रहे हैं, लेकिन बहुत जल्द उसमें ट्वेल्थ के भी स्टार्ट हो जाएंगे और बहुत जल्द उसमें बीकॉम के भी क्लासेस और एमकॉम के, एमबीए के, बीबीए के सारे क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। We are arranging the faculties, तो हम लोग ट्राई कर रहे हैं कि मतलब सब कुछ विद इन अ मंथ या more than one month we can start, हम लोग स्टार्ट कर सके। तो आप लोग उस चैनल को भी जाकर के प्यार दीजिए और उसमें भी जाकर के लाइक सब्सक्राइब, और मतलब लाइक तो वीडियो देखने के बाद ही कीजिएगा, पसंद आएगा तो, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, और कोई होंगे ऐसे जो बच्चे जो आ, मतलब थोड़ा सक्षम नहीं है, फाइनेंशियली उतने स्ट्रांग नहीं है, तो जा करके उस चैनल को ज्वाइन करके वहाँ से अपना फ़ायदा ले सकते हैं, क्योंकि उस चैनल में सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, ठीक है, जैसे इस चैनल में है, ठीक है। चलिए आते हैं इम्परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में। सबसे पहला क्या दिया हुआ है आपका, तो सबसे पहला आपका दिया हुआ है consider the market for a soap and detergent. आज के टाइम पे कितने सोप हैं? हजारों हैं। डिटर्जेंट कितने हैं? बहुत सारे हैं। तो अमंग the well known, उसमें से जो ज़्यादा जाने जाते हैं, जैसे कि लक्स हो गया, फियामा हो गया, सिंथॉल हो गया, डेटॉल हो गया, लिरिल हो गया, पियर्स हो गया, लाइफ बॉय हो गया, प्लस डव, इतने सारे जो सोप हैं, शैम्पूज हैं, डिटर्जेंट हैं, तो is this market as a example of a perfect competition? क्या ये परफेक्ट कंपटीशन का एग्जांपल है? Since all the soaps are almost similar, सारा सोप का तो काम एक ही है, बॉडी वॉश करना, ठीक है, या मतलब हाँ हाँ बॉडी वॉश करना, लेकिन उसमें उसका डिफ्रेंशिएटेड क्या है? जैसे कि I think Dove का एक टैगलाइन है कोमल त्वचा, और लक्स का सुनहरी करके कुछ ऐसा करके है, ठीक है। नीमा सैंडल जो सोप है उसका अलग है। फिर संतूर संतूर मामा वाला प्रोडक्ट, संतूर मामा आपने सुना ही होगा, ये मामा संतूर मामा, तो वो क्या है, एक अलग प्रोडक्ट। देखो सोप का तो बेसिक काम यही है कि हमारे बॉडी में वो मतलब यूज होता है, नहाने के लिए हम लोग उसको यूज करते हैं, तो जनरली सब सोप का एक ही काम है, लेकिन उसका डिफ्रेंशिएटेड क्या है, एक एक में यंग दिखने लगते हैं, एक में क्या होता है, एक में हम लोग जर्म्स को मार देते हैं, एक बहुत अच्छा खुशबूदार होता है, तो सब एक एक में कोमल त्वचा होता है, सब अपना अलग अलग फीचर्स के साथ, एक बेसिक फीचर्स के अलावा क्या फीचर उसमें एड ऑन है, तो that is हम लोग बोल सकते हैं उस तरह के एग्जाम्पल्स या उस तरह के प्रोडक्ट को हम लोग मोनोपोलिस्ट कंपटीशन कहते हैं। This appears to be example of a perfect competition, but on a close inspection we find that each seller has at the least some variation between this product and thus the competitor. तो आप देख रहे होंगे कि थोड़ा थोड़ा वेरिएशन मतलब थोड़ा थोड़ा चेंजेस तो देखने को आपको मिलता ही है। For example whereas Lux is exhibited to be a beauty soap, Lux को हम लोग क्या मानते हैं, beauty soap. Liril is more associated with the freshness, Liril is a more associated with the freshness. देखोगे कि गर्मी के मौसम में एक ऐड आता था, I think इसी गर्मी में एक ऐड आ रहा था जो अभी गर्मी गया, आ, सोप लगाने के बाद बहुत ज़्यादा मतलब ठंडक महसूस होता था, लगता था बर्फ में जाके निकल करके आए हैं, फ्रेशनेस अलग लेवल का फील होता था। तो वो उसको क्या बनाता है, उस प्रोडक्ट को डिफरेंशिएट डिफरेंशिएट करता है, दूसरे प्रोडक्ट से अलग बनाता है, ठीक है। Dettol soap is placed as antiseptic and Dove claim as the ensure of the young smooth skin, कोमल त्वचा। The practice of the product and services differentiation give each seller a chance to attract a business to himself on the basis of other than price. देखो क्या करता है ये, कस्टमर्स को अट्रैक्ट करता है किस बेसिस पे, अपने फीचर्स के बेसिस पे। तो this is the monopolistic part of the market the situation. Thus this market contain features of both the market discussed earlier, monopoly and the perfect competition, दोनों का फीचर्स इसमें देखने को मिलेगा। In fact this type of market is more common than the pure competition और अ प्योर मोनोपोली। ना तो ये प्योर कंपटीशन है ना प्योर मोनोपोली है, लेकिन हाँ कुछ कुछ कॉमन टर्म्स जो है वो दोनों में से आपको मिक्स दिखाई देंगी। The industry in a monopolist competition include clothing manufacturing and retail trade in the large cities. There are many hundred of manufacturers of the women dresses and hundred of the grocery shops in a medium sized or a large. देखो सोप वाला एग्जाम्पल याद रखो और वो मोर देन सफिशिएंट है, और सोप वाला एग्जाम्पल याद रख के आप मोनोपोलिस्ट को याद रख सकते हो, ठीक है। चलो कुछ कुछ फीचर्स हैं, आइए डिस्कस करते हैं। तो सर एक बात बताओ, मोनोपोलिस्ट को हम लोग रियल लाइफ से जोड़ के पढ़ सकते हैं क्या? क्यों नहीं पढ़ सकते हो? बिल्कुल पढ़ सकते हो। रियल लाइफ से जोड़ के आप इसीलिए पढ़ सकते हो क्योंकि अगर किसी भी चीज़ को अगर आप रियल लाइफ से याद रखने का कोशिश करते हो तो वो चीज़ आपको लंबे समय तक याद रहेगी। अब जो चीज़ आपको लंबे समय तक याद रहेगी वो आपके लिए क्या होगा, वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। तो अगर लंबे समय तक अगर आपको कोई कोई भी चीज़ याद रखना है तो उसके लिए रटना नहीं है, उसको चीज़ों को समझना है। क्या करना है? चीज़ों को समझना है, ठीक है। देखो सबसे पहले दिया हुआ है क्या, लार्ज नंबर ऑफ सेलर।
मोनोपोलिस्ट में sir large number of seller कैसे आ गए? तो प्रोडक्ट के डिफरेंशिएशन के साथ आप भी देखिए अभी सोप के कितने अलग अलग ब्रांड्स हैं, ठीक है, अलग अलग फीचर्स के साथ आते हैं। तो वो क्या है, in a monopolistically competitive market there are large number of seller who individually have a small share in the market. छोटा छोटा सबका शेयर है मार्केट में, लेकिन है जरूर। प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन, अगर हम लोग बात करें प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन का, तो अगर प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन ना रहे तो क्या वो मोनोपोलिस्ट कहलाएगा? बिल्कुल नहीं कहलाएगा। कैसे कहलाएगा? जब तक प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन ना होगा तो वो तो नहीं कहलाएगा, क्योंकि बेसिक जो नेसेसिटी है वो तो सब सारे के सारे ही प्रोडक्ट दे रहे हैं, ठीक है, बेसिक नेसेसिटी सबको फुलफिल कर रहे हैं, लेकिन उसके अलावा जो फीचर्स को एड ऑन जो किए हैं तो वो फीचर्स उनको क्या करता है, वो फीचर्स वैसे प्रोडक्ट को एनहांस करता है और उसको दूसरों दूसरे प्रोडक्ट से थोड़ा सा अलग बना करके मार्केट शेयर में, मतलब मार्केट में थोड़ा सा शेयर उसको भी मिल जाता है। हालांकि सारे प्रोडक्ट जो होते हैं सबका थोड़ा थोड़ा मार्केट शेयर होता है, देखो थोड़ा थोड़ा सबका ही मार्केट शेयर होता है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन। तो प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन क्या होता है? In a monopolist competitive market the product of a different sellers are differentiated on the basis of the brands. These brands are generally so much advertised that a consumer starts associating with the brand with a particular manufacturer and a type of brand loyalty is developed. Product differentiation give rise to an element of a monopoly to producer over the competing product. As such, the producer of an individual brand can raise the price of his product knowing that he will not lose all the customer to the other brands because of the absence of the perfect substitutability. Since, however, all the brands are close substitute of the one another, the seller who increases the price of the product loses some of his customer to the his competitor. Thus, this market is a blend of the monopoly and the perfect competition. समझो, परफेक्ट कंपटीशन मार्केट होता तो वहां पे प्राइस में तो चेंजेस नहीं देखने को मिलता, लेकिन यहाँ पे थोड़ा थोड़ा प्राइस में भी चेंजेस देखने को मिलेगा। लेकिन इन केस अगर कोई प्रोडक्ट अपना प्राइस को बढ़ाता है, तो जब वो प्रोडक्ट अपना प्राइस को बढ़ाएगा तो वैसे सिचुएशन में आपको क्या देखने को मिलेगा, आप उस सिचुएशन में आप ये देखोगे कि वो जो प्रोडक्ट है अपना मार्केट का कुछ शेयर लूज कर जाएगा। क्यों? क्योंकि बाकी जो उसके कॉम्पिटिटर्स हैं वो अभी तक प्राइस में कोई चेंजेस नहीं किए हैं, बस सिर्फ और सिर्फ ये किया है। तो अगर ये प्रोडक्ट अपना प्राइस में अगर कोई बढ़ाता है, कोई भी मतलब थोड़ा सा भी बढ़ाता है, तो उसका इफेक्ट उसको अपने प्रोडक्ट के सेल्स में देखने को मिल जाएगा। मतलब सेल्स क्या हो जाएगा सर, रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है। तो सर इसको प्योर कंपटीशन क्यों, इसको प्योर कंपटीशन का भी मिक्सचर कहा जाता है और क्यों इसको मोनोपोली का भी मिक्सचर कहा जाता है? मोनोपोली इसलिए कहा जाता है क्योंकि थोड़ा सा इसमें मोनोपोली का फीचर्स एड ऑन होता है। वो क्या होता है कि थोड़ा सा प्रोडक्ट डिफरेंशिएटेड होता है। अब परफेक्ट कंपटीशन इसलिए बोला जाता है कि लार्ज नंबर ऑफ सेलर्स है, लार्ज नंबर ऑफ बायर्स है। और क्यों इसमें अट्रैक्ट हो जाते हैं? क्योंकि इसमें फ्री एंट्री और एग्जिट भी है, जिसको आना है आओ, जिसको जाना है जाओ, कोई रोक टोक नहीं है, नो बैरियर्स, ठीक है। नेक्स्ट, फ्रीडम ऑफ एंट्री और एग्जिट, जो अभी हम बताएं, new firms are free to enter into the market and existing firms are free to quit. तो जो फर्म पहले से हैं वो क्विट कर सकते हैं, कोई नया फर्म आना चाहता है तो आ सकता है। सर ये कैसे होता है, थोड़ा सा बताओगे क्या? देखो, जब आपका हम एग्जाम्पल लेते हैं मोनोपोली से, ठीक है, फिर मोनोपोली से हम लोग मोनोपोलिस्ट की ओर बढ़ते हैं। जब स्मार्ट वॉच आया था फर्स्ट टाइम, एक अकेला कंपनी बोट आया था, बाय the way हमको उतना आइडिया नहीं है बट बोट आया था मान के चलो, ठीक है। तो बोट वाले मार्केट में काफ़ी शेयर बना लिए, ठीक है, सारे लोगों के हाथ में बोट का वॉच आ गया, प्राइस तो अपने हिसाब से ये लोग चार्ज कर रहे थे उस समय, ठीक। उस समय मोनोपोली का कंडीशन था, रेस्ट्रिक्टेड ऑफ एंट्री था, बैरियर्स था एंट्री का। उसके बाद दो कंपनी और आई, क्यों आई वो लोग? देखें कि मार्केट शेयर इस घड़ी का ज़्यादा बढ़ते जा रहा है, तो शायद अगर हम लोग आ जाए तो हम लोग भी कुछ प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। वो इस बेसिस पे आए। अब जब वो आए तो जो बोट ऑलरेडी मार्केट में शेयर बना चुका था, तो उसके शेयर को बीट करने के लिए ये लोग क्या कर सकते थे, फीचर्स तो लेकर के आ रहे थे, लेकिन बोट एक ट्रस्टेड ब्रांड बन चुका था। अब पुराने ही ब्रांड पुराने ही ब्रांड वाले लोग लॉन्च किए थे, कोई नया ब्रांड नहीं आया था, ठीक है। तो अब ये जो पुराने ही ब्रांड वाले घड़ी को लेके आ रहे हैं, तो जो नए लोग होंगे वो तो ये मान रहे हैं कि बोट का ही वॉच सारे लोग यूज कर रहे हैं, अच्छा होगा तभी यूज कर रहे हैं, तो हम उसको कैसे बीट करें, तो हम उसको कुछ इस तरीके से बीट करेंगे, फीचर्स तो हम सेम देंगे, एक जो वो फीचर्स दे रहा था वो हम कोशिश करेंगे उसमें कुछ एड ऑन करने का, प्लस एक और काम करेंगे, प्राइस में थोड़ा सा अपने वाले प्राइस में कटौती करेंगे। तो जब हम प्राइस कम करेंगे ना तो अल्टीमेटली कस्टमर्स मेरे पे अट्रैक्ट होंगे, और कस्टमर्स जब अट्रैक्ट होंगे और मेरा प्रोडक्ट जब अच्छा होगा तो क्या होगा, एडवर्टीजमेंट तो चल ही रहा है, एक वर्ड ऑफ माउथ जो एडवर्टीजमेंट होता है वो भी देखने को मिलेगा उस प्रोडक्ट के प्रति। और फिर जब वो प्रोडक्ट देखा जाएगा कि दो तीन मतलब ब्रांड आ गए हैं फिर भी मार्केट में और इसका मतलब सेल्स बढ़ते जा रहा है, तो और सारे ब्रांड्स इसमें क्या होंगे, आ, कोशिश करेंगे और सारे ब्रांड इसमें एंटर करने का। अब इसमें से बोर्ड देखा कि अब तो मेरा मार्केट शेयर खराब हो रहा है क्योंकि सारे सस्ते में लेके आ रहे हैं और मेरा प्रोडक्शन का प्रोसेस भी काफ़ी डिटोरिएटेड वाला है, मतलब पुराना वाला है, तो बोलेगा कि हम मार्केट से अब एग्जिट करना चाहते हैं, हमने तो हट जाएगा। लेकिन अभी भी स्मार्ट वॉच का मार्केट है कि नहीं है? है। नए नए और भी ब्रांड्स आते जाएंगे आते जाएंगे, और पुराने ब्रांड्स को अगर रहा मन किया तो वो रहेंगे, अदरवाइज अगर उनको लगा कि लॉस का सिचुएशन फेस कर रहे हैं तो वो निकल जाएंगे, ठीक है। नॉन प्राइस कंपटीशन, देखो नॉन प्राइस कंपटीशन ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। In a monopolistically competitive market sellers try to compete on the basis other than price. Price के अलावा भी कॉम्पीट करने का कोशिश करते, जैसे कि एग्रेसिव एडवर्टाइजिंग।
product development, better distribution arrangement, efficient after sale service and so on. Sir aggressive advertising क्या होता है? एग्रेसिव एडवर्टाइजिंग का मतलब होता है वहां पे इस तरीके से एडवर्टाइजमेंट करना कि लोग आपके प्रोडक्ट के प्रति क्या हो जाए, दीवाना हो जाए, मतलब कि उनको ये मन करे कि हम वो प्रोडक्ट को परचेज करेंगे ही करेंगे। तो वो होता है आपका क्या, एग्रेसिव एडवर्टाइजिंग एडवर्टाइजमेंट। उसके बाद है प्रोडक्ट डेवलपमेंट। आप अपने प्रोडक्ट को इस तरीके से डेवलप करके मार्केट में लेकर के आओ कि लोग आपके प्रोडक्ट को बोले कि नहीं, एक बार जब यूज कर ले तो वो सबको क्या करे, वर्ड ऑफ माउथ के जरिए एक्सप्लेन करे कि इस प्रोडक्ट में काफ़ी अच्छा फीचर्स है, ये प्रोडक्ट वैसा है, ये प्रोडक्ट ऐसा है। तो ये सारे चीज़ को आपको काफ़ी ध्यान देना पड़ता है। ठीक है, आगे देखते हैं। आगे दिया हुआ है आपका a key a key base of non price competition is deliberate policy of the product differentiation. Seller attempt to promote their product not by cutting price but by incurring high expenditure on the publicity and advertisement and other sales promoting technique. This is because price competition may result in the price war which may throw a few firm out of market. देखो क्या होता है ना कि जब एडवर्टीजमेंट किसी भी चीज़ का ज़्यादा होता है, एडवर्टीजमेंट क्या होता है, एडवर्टीजमेंट तो सबसे पहले पेड फॉर्म में होता है। दूसरी बात, एडवर्टीजमेंट क्या करता है, तो एडवर्टीजमेंट एक कस्टमर को परसुएड करता है उस प्रोडक्ट के प्रति, उस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए। मतलब उस प्रोडक्ट को के बारे में आप इतना नॉलेज ही दे दोगे लोगों को, इतना उसका बेनिफिट ही बता दोगे, और आप ऐसा भी करोगे कि दूसरे प्रोडक्ट को जो आप यूज़ कर रहे हो उससे आपको कितना नुकसान है वो भी चीज़ आप बता दोगे, तो लोग कहीं ना कहीं आपके प्रोडक्ट को खरीदने के लिए क्या हो जाएंगे, अट्रैक्टेड हो जाएंगे उस एडवर्टीजमेंट से और आपके प्रोडक्ट को परचेस करने लगेंगे। तो ये भी एक नॉन प्राइस कॉम्पिटिशन है। उसके बाद है price output determination under the monopolist competition. तो equilibrium of a firm in a monopolistically competitive market since the product is differentiated. Product क्या होता है, डिफरेंशिएटेड होता है। Each firm does not face a perfectly elastic demand for its product. Her firm को परफेक्टली इलास्टिक नहीं देखने को मिलता है क्योंकि सबका प्रोडक्ट क्या है, थोड़ा थोड़ा यहाँ पे डिफरेंशिएटेड है। Each firm is the price maker and in a position to determine the price of its own product. मतलब कि यहाँ पे प्राइस को क्या कर पाते हैं, ऐसा पोजीशन में है वो कि डिटरमाइन करे प्राइस को अपने प्रोडक्ट का, मतलब अपने प्रोडक्ट का प्राइस वो खुद रख सकता है क्योंकि प्राइस यहाँ प्रोडक्ट यहाँ पे क्या होता है, डिफरेंशिएटेड होता है। इसलिए मोनोपोलिस्ट में क्या होते हैं, प्राइस मेकर होते हैं। As such the firm is faced with a downward sloping demand curve of the product. Generally the less differentiated the product is from its competitor, the more elastic this curve will be. ठीक है, तो एक बार जो अभी हम हिंदी में एक्सप्लेन किए वही सारा कुछ है, एक बार इसको रीड कर लीजिएगा, कुछ अलग चीज़ नहीं है, ठीक है। बस एक लास्ट का लाइन हम बता दे रहे हैं कि generally the less differentiated the product is from its competitor the more elastic this curve will be. अगर कम डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट है, मतलब कि उसमें चेंजेस कम देखने को मिल रहा है, तो उसके इलास्टिक में भी ज़्यादा चेंजेस देखने को मिल सकता है, ठीक है। चलिए एक ग्राफ है, इसको समझते हैं। ये कॉस्ट एंड रेवेन्यू कर्व है और ये आपका आउटपुट है, ठीक है। ध्यान दोगे कि यहाँ पे एक दिया होगा ए आर, एक दिया है एम आर, एम सी और ए सी, ठीक है, और प्राइसेस दिया हुआ है। देखो, the firm depicted figure twenty-two has a downward sloping but flat demand curve of its product. कैसा डिमांड कर्व दिख रहा है? Flat demand curve. ये डिमांड कर्व कैसा दिख रहा है? फ्लैट दिख रहा है, ठीक है। तो the firm is assumed to be U shaped short run cost curve. Firm जो है यहाँ पे क्या एज्यूम किया जा रहा है कि U shaped short run cost curve है। तो conditions of the equilibrium of individual firm, the conditions for price output determination of the equilibrium is what? M C is equal to M R. M C किसके बराबर होगा? एम आर का। ये तो सर आपको पहले से ही पता है, पिछले क्लास में भी यह बताए थे। तो आप यहाँ पे क्या देख रहे होगे कि M C is equal to M R. यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि इस पॉइंट पे M C is equal to M R है, वो पॉइंट कौन सा पॉइंट है आपका? इक्विलिब्रियम का पहला कंडीशन। दूसरा, एम सी जो कर्व करे कट कट करेगा एम आर को, वो नीचे से कट करेगा। एम सी कट कर रहा है एम आर को, वो नीचे से कट कर रहा है। देखो ये एम आर का लाइन हो गया और ये एम सी का लाइन हो गया, तो वो पॉइंट क्या हो गया आपका? इक्विलिब्रियम का सिचुएशन हो गया, ठीक है। देखो figure twenty-two shows that M C cut M R curve at point E, जिस पॉइंट पे कट करा वो पॉइंट इक्विलिब्रियम है। तो at E equilibrium price is O P. तो यहाँ पे जो ई पॉइंट है वो जो ओ पी जो है वो आपका क्या दिख रहा है? इक्विलिब्रियम प्राइस है, ठीक है। उसके बाद and the equilibrium output of the is O M. Equilibrium output क्या है आपका? ओ एम है। तो since per cost per unit cost is S M, तो पर यूनिट कॉस्ट आपको क्या दिख रहा है? एस एम, ये कॉस्ट है आपका। Super normal profit that is the total super normal profit is P Q S R. तो यहाँ पे जो ये सिचुएशन जो दिख रहा है ये है आपका सुपर नॉर्मल प्रॉफिट। क्यों sir super normal profit normal profit क्यों नहीं हुआ? क्योंकि ये शॉर्ट रन का बात कर रहा है। तो जहां पे हम लोग शॉर्ट रन में बात करते हैं वहां पे क्या बात करते हैं? वहां पे हम लोग सुपर नॉर्मल प्रॉफिट का जनरली बात करते हैं और लॉन्ग रन में हम लोग सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट का बात करते हैं, ठीक है। चलिए एक बार इसको रीड आउट कर लीजिएगा, कुछ ऐसा है नहीं यहाँ पे समझाने लायक, है ना। हाँ, एक क्वेश्चन यहाँ पे हमको दिख रहा है जो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, वो देखिएगा। What about a long run equilibrium of industry? क्या होता है देखो, if the firm in a monopolistically competitive industry earn a super normal profit in the short run, short run में अगर वो सुपर नॉर्मल प्रॉफिट अर्न कर रहा है तो there will be an incentive of a new firm to enter the industry.
एज मोर फर्म एंटर्स, तो सबको लगेगा कि सुपर नॉर्मल प्रॉफिट हम लोग भी अर्न कर सकते हैं, तो सारे लोग एंटर करने का कोशिश करेंगे। As more firm enter, profit per firm will go on decreasing as the total demand for the product will be shared among the larger number of the firm. So this will happen till all the profits are wiped away and all the firms earn only normal profit. तो सारे के सारे जब आ जाएंगे, तो अब जब सारे आ गए तो यहाँ पे क्या होगा, सुपर नॉर्मल प्रॉफिट का तो संभव ही नहीं है। तो सब क्या करेंगे, जो लार्ज फर्म हो गए, लार्ज नंबर ऑफ फर्म हो गया, अब ये थोड़े थोड़े प्रॉफिट सब कोई कमाएंगे, थोड़े थोड़े प्रॉफिट सारे लोग कमाएंगे, तो फिर ये नॉर्मल प्रॉफिट का सिचुएशन होगा, सुपर नॉर्मल प्रॉफिट का सिचुएशन नहीं होगा। तो thus in a long run all the firm will earn only a normal profit. Short run में बस एक आधी दो कंपनीज होती हैं तो वो अपना प्रोडक्शन ज़्यादा से ज़्यादा करने की कोशिश करती है और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा सेल होता है तो वो सुपर नॉर्मल प्रॉफिट अर्न करती है। लेकिन अगर लॉन्ग रन में बात करें तो वहाँ पे इतने सारे नए नए कॉम्पिटिटर्स आ जाते हैं कि सबको थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट कमाने में प्रॉफिट जो बढ़ जाता है, इसलिए वहाँ पे नॉर्मल प्रॉफिट का सिचुएशन आ जाता। ठीक है, चलिए, long run equilibrium of a firm is a monopolistically competitive market. The average revenue curve touches the average super normal profit is zero, M C is equal to M R, तो super normal profit is zero since the average revenue. हाँ, जहाँ पे M C is equal to M R होगा वहाँ पे सुपर नॉर्मल प्रॉफिट आपको क्या होगा, जीरो होगा। Since average revenue equals to the average cost, तो एवरेज रेवेन्यू क्या होगा, एवरेज कॉस्ट के बराबर होगा इस जगह पे। All the firms are earning zero super normal profit, just a normal profit. तो जहाँ पे आप M C is equal to M R हो रहा है, मतलब marginal cost is equal to marginal revenue हो रहा है, तो वहां पे आप क्या कर रहे हो, सुपर नॉर्मल प्रॉफिट आपका जीरो है, क्योंकि उसके एक्सीड करता तो आपका सुपर नॉर्मल प्रॉफिट होता है, उसके अगर उसी के आसपास में है तो वहां पे आप जो अर्न करोगे वो आपका नॉर्मल प्रॉफिट हो जाएगा। In case of the losses in the short run, the loss making firm will exit from the market and this will go till the remaining firm make normal profit only. तो ऐसे फर्म्स जो होते हैं वो सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट ही अर्न करते हैं। And it is to be noted that individual firm which in equilibrium in the long run is the long run in equilibrium position at a position where it has excess capacity, जहां पे उसके पास कैपेसिटी क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, तो that is the producing a lower quantity than its full capacity. तो फुल कैपेसिटी से वो कम में करता है, तो then the firm, figure number twenty four में आप देख सकते हो, तो could expand its output from Q. देखो Q से कहाँ आर की ओर बढ़ रहा था, ठीक है, इधर की ओर बढ़ रहा था, तो बढ़ रहा था, तो वैसे सिचुएशन में क्या था कि कॉस्ट जो था वो रिड्यूस हो रहा था, but it does not do so because to do so would do reduce average revenue minimum more than average cost. It implies that firm in a monopolistic competitions are not of optimum size and there exist excess capacity. तो जब excess capacity होगा तो वहाँ पे फिर आप नॉर्मल प्रॉफिट ही अर्न करोगे या लॉस अर्न करोगे, वहाँ पे सुपर नॉर्मल प्रॉफिट का तो सवाल ही नहीं होता है। लॉस भी जनरली केसेस में दिखा जाता है क्योंकि आप एक्सेस कैपेसिटी का यूज कर रहे हो। ठीक है, तो ये था आपका ओवरऑल आज का क्लास। ठीक है, तो आज की क्लास को हम लोग क्या करेंगे, यहीं पे समाप्त करेंगे और समाप्त करने के साथ थोड़ा सा आपसे बात करेंगे कि आपका पढ़ाई कैसा चल रहा है। जैसे कि आप लोग का अभी एग्जाम में एग्ज़ाम ख़त्म हुआ है, तो एग्ज़ाम्स ख़त्म होने के साथ साथ ऐसा नहीं कि आपको रुक जाना है। जिनको भी लग रहा है कि आंसर की चेक करने के बाद नेट क्वालिफाई हो सकता है या जे आर एफ आ सकता है, तो वो, और जिनको लग रहा है कि नहीं थोड़े से मार्क्स की वजह से रह जाएंगे, जो डेड एंड में है, बॉर्डर लाइन में है, वो अपना पढ़ाई अभी से ही जारी रखे, ताकि क्या होगा फिर जब आपका अचानक से बर्डन नहीं बढ़ेगा, अचानक से बर्डन नहीं बढ़ेगा तो आ, आपके लिए वो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि अगर अचानक से बर्डन बढ़ता है तो वो काफ़ी मुश्किल हो जाता है अचानक से पढ़ना, क्योंकि हम लोग भी ये चीज़ को फेस करते हैं। इसीलिए आप लोग के लिए शॉर्ट शॉर्ट वीडियोज़ भी आते रहता है, मोटिवेशनल वीडियोज़, तो थोड़ा सा देखिए उन सब चीज़ों को और समझिए और पढ़ाई को जारी रखिए। ठीक है, चलिए तो आज का क्लास को हम लोग यहीं पे वाइंड अप करते हैं। तब तक के लिए thank you, good night, bye bye, take care, bye.